So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS number one platform for your CSAT preparation और you can say that GS exam two. तो स्टूडेंट जल्दी से जो बच्चे जुड़ रहे हैं लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और वॉइस बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है so that we can start up the session. जल्दी से जो बच्चे जुड़ रहे हैं थम्स अप का निशान देंगे और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज। जल्दी से बताइए अगर ऑडियो वीडियो क्लियर है so that we can start up the session. आज हमारा 2022 का एग्जाम खत्म हो जाएगा, मतलब पेपर डिस्कशन चल रहा है जो पीवाईक्यू, ठीक है, फिर हम स्टार्ट करेंगे 2023 का कल से। जल्दी से बताइए। ओके सन्यासी C S C blog, yes okay. तो आपने पिछले सेशन देखे हैं, आज हमारे पास है, हम 2022 का एक्चुअली मैं आपको बता दूं हम कर क्या रहे हैं, हमारे प्रीवियस ईयर सेशन चल रहे हैं। आज हमारा 2022 का पेपर हम डिस्कस करने लगे हैं, जो UPSC CSAT 2022 है वो एग्जाम आज हम स्टूडेंट करने वाले डिस्कस। क्लियर? तो आपने पहले कभी सेशन देखे हैं, अब अभी हमसे जुड़ना शुरू हुए सन्यासी बताइए, या सन्यासी संशी, सन्यासी, इट्स सन्यासी, ओके मैंने शायद गलत पढ़ लिया। चलिए तो देखो मैं आपको पैटर्न बताता हूँ। देखो अभी आपके पास दो महीने से थोड़ा सा ज्यादा टाइम बचा, थोड़ा सा ज्यादा, ज्यादा नहीं बोलूंगा मैं। Clear? It's Numal, okay okay ठीक है ठीक है ठीक है नुमल, कल हमारी शायद बात भी हुई थी। इट्स सन्यासी, ठीक है, सॉरी नुमल, ठीक है। देखो बट वी हैव, देखो जब भी कोई एग्जाम आपने पास करना होता है ना, आपके पास तरीका क्या होता है बेसिकली मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा, उसके बाद हम आगे चलेंगे। सबसे पहले एग्जाम के ट्रेंड को देखो भी ट्रेंड क्या चल रहा है, ठीक है, चेक ट्रेंड। उसके बाद उसके लेवल को चेक करो क्या लेवल है, देन उसका थ्योरी पार्ट कंप्लीट करो, then previous year question, then MCQ. ये एक पैटर्न होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने का। क्लियर? कोई भी नॉर्मल एग्जाम है आपका, कोई भी एग्जाम हो दुनिया का, उसको क्रैक करने का यही एक तरीका है। क्योंकि अच्छा अगर कोई एग्जाम पहली बार हो रहा उसके लिए नहीं होगा, क्योंकि उसके लिए ना हमें कुछ पता, सिर्फ सिंपल सिलेबस कंप्लीट करके जाना होता है उसके लिए। बट अगर कोई एग्जाम हो रहा है, जैसे CSAT का एग्जाम हो रहा है लगातार आपके पास, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ये ट्रेंड फॉलो करना चाहिए कि ट्रेंड देखो क्या है, उसका लेवल देखो क्या है, जो क्वेश्चन आए, फिर थ्योरी पार्ट खत्म करो उसका, देखो उसके लिए क्या आपको पढ़ना चाहिए, फिर प्रीवियस ईयर करो, फिर एमसीक्यूज। इतना सफिशिएंट होगा किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, खासकर CSAT को। क्लियर? चलिए तो फटाफट हम स्टार्ट करते हैं। और देखो इसके लिए हमारे पास एक फुल बैच भी है, आप सिलेक्टेड टॉपिक्स भी कर सकते हैं, सिलेक्टेड टॉपिक्स भी आप कर सकते हैं। क्लियर? आप फुल बैच भी कर सकते हैं, सिलेक्टेड टॉपिक भी कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो nine five one triple seven one six five इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट आता है, कुछ आता है, तो इस नंबर पर आप इजीली आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और आपकी सारे के सारी जो समस्याएँ हैं, समाधान है, वो मिलेंगे आपको। क्लियर? <coughs> चलिए आज की क्लास का पहला क्वेश्चन UPSC CSAT 2022 का। आज कुछ नए क्वेश्चन लेके आए जो 2022 से इसमें पूछे गए अलग अलग एग्जाम्स में, वो बट वो एंड में करेंगे हम। क्लियर है? There is a numerical lock which has three digit pin. The pin contain digits, pin contain digit one to seven, मतलब एक से सात तक उसके पिन है। There is no repetition of digit. The digit in the pin from left to right are descending order, मतलब इधर से इधर आ रहे हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में। ऐसे हो सकता है सात छः पाँच छः पाँच चार ऐसे करके। ये आप मुझे व्हाट्सएप कर दो, डाउट आपको मैं बताऊंगा। अभी मैं जो करवा रहा हूँ वो करवा दो। नंबर है nine five one triple seven, इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए, I will let you the solution. ठीक है, आपका सोल्यूशन पहुंच जाएगा, मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दो। Clear? Any two digits in the pin differ by at least two, मतलब कोई जो आपके पास डिजिट्स है वो कम से कम दो का डिफर होना चाहिए। ठीक है बात। अच्छा, how many maximum attempt does one need to find out the pin with certainty, बताओ। ये कंडीशंस दी है, कैसे इसको कर सकते हैं हम? This is our condition, कैसे कर सकते हैं? नहीं, परमुटेशन कॉम्बिनेशन को निकलेगा तो रिमाइंडर थ्योरम का क्वेश्चन है। आप मुझे ना इसको भेज दो क्वेश्चन को, तो that I can rectify, मैं इसको करवा दूंगा। आप मुझे भेज दीजिए क्वेश्चन ये वाला। चलो <coughs> देखो, हाँ जी नुमन, हुआ क्वेश्चन ये बताओ मुझे एक बार। हाँ, चलिए देखो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इस तरह का क्वेश्चन करने के लिए थोड़ा सा धैर्य रखो। देखो सबसे पहली बात, आपके पास डिजिट्स कौन कौन से, वन हो गया, टू हो गया, थ्री फोर, मतलब ये है आपके पास, और आपके पास एक तीन डिजिट का नंबर है। ठीक है, आठ होना चाहिए, बट आठ कौन कौन से नंबर्स होंगे बताएंगे? ये मुझे बताएंगे आठ कौन कौन से होने चाहिए? अनुमन, नुमल। देखो सबसे पहली बात, तीन नंबर्स है ना, एक दो तीन। वो कह रहे हैं इनके बीच मिनिमम दो का डिफरेंस होना चाहिए, कम से कम दो का डिफरेंस होना चाहिए। ये कैसे पता चलता है मुझे?
Any two digit in the pin differ by at least two, कम से कम दो, ठीक है। अच्छा यहाँ सात हो सकता है, पाँच हो सकता है, और क्या हो सकता है, तीन हो सकता है। सबसे पहले एक सिंपल सा मैं बताऊँ, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट क्या हो सकता है, सात हो सकता है, फिर यहाँ पे क्या हो सकता है, पाँच हो सकता है, और यहाँ पे क्या दो हो सकता है, सात हो सकता है, पाँच हो सकता है, एक हो सकता है। मिनिमम टू बोला है तो नहीं बोला कि एटलीस्ट टू ही चाहिए, दो से ज्यादा भी तो हो सकता है, क्लियर। अच्छा नेक्स्ट हो सकता है सात हो सकता है, चार हो सकता है, दो हो सकता है, सात हो सकता है आपके पास, अच्छा आपके पास चार हो सकता है, आपके पास एक हो सकता है, क्या सात तीन एक ये पेयर बनेगा। तो जब मैंने सात को सबसे बड़ा डिजिट माना तो मेरे पास कितने पेयर्स बनेंगे, छह बने। प्लीज फाइंड इट। हाँ जी नोबल बताओ मुझे, ऐसा ही किया कुछ? अच्छा अब क्या हो सकता है, सेकंड पोजीशन में ऐसे कर सकता हूँ मैं, अगर मैं छह लेता हूँ या चार लेता हूँ या दो ले सकता हूँ, या छह ले सकता हूँ या चार ले सकता हूँ, एक ले सकता हूँ, छह आ सकता है, तीन आ सकता है, एक आ सकता है। तो जब मैंने छह वाले लिए तो तीन आ गया। अब कौन सा बचा, पांच, पांच दो घटाओ तीन दो घटाओ फाइव थ्री वन, तो कितने हो गए केस, काउंट करो, बारह कैसे, दस बनेंगे। दो अलग केस कौन से बना दिया आपने, बताइए मुझे एक बार, इससे छोड़ के कौन से केसेस बने आपके पास, इसे छोड़ के कौन से केस बने बताओ मुझे एक बार, प्लीज रेक्टिफाई। हाँ बिल्कुल दस बनेगा, दस आंसर है इसका, समझ आ गई बात। तो थोड़ा सा सोच के देखो, CSAT में जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, वो आपको पता है कैसे क्वेश्चन आ रहा है। अगर मैं बेसिकली आपसे बात करूं, वो क्वेश्चन ऐसे नहीं आ रहा है कि एक स्टेप का क्वेश्चन, वो सोचने वाला क्वेश्चन दे रहा है आपको, ठीक है, वो उलझा रहा है क्वेश्चन में आपको। तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें एलिमिनेशन नहीं हो सकती थी। अगर मैं कहूँ ना छह को आप कर सकते हो, आठ को आप कर सकते हो, बट दस और बारह के लिए थोड़ा सा चक्कर भी में डाला था आपको। हाँ जी, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, बताओ मुझे एक बार, इज दैट क्लियर? जल्दी से नोट कर लेंगे तो बताएंगे, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे हम। हाँ जी जल्दी से बताइए, so that we can move forward to the next question. चलिए होपफुली नोट कर लिया होगा, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। चलो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा ज्योमेट्री का कॉन्सेप्ट तो लगेगा इसमें, बट पहले ट्राई कीजिए। There are eight equidistance point on a circle, मतलब एक सर्कल में आठ इक्विडिस्टेंस पॉइंट दिए हुए हैं। How many right angle triangles can be drawn using these points as vertices and taking the diameter as one of its triangle side? बताओ मुझे क्या दिया।
There are eight equidistance point on a circle की एक सर्कल में आठ बराबर आपके पास आठ इक्विडिस्टेंस पॉइंट है। How many right angle triangle can be drawn using this points as vertices and taking the diameter as one of side of triangle? बताइए क्या आंसर होगा, प्लीज बताइए क्या आंसर होगा। सिक्सटीन, सिक्सटीन कैसे नुमल से सोलह कैसे? क्या कोई परमुटेशन कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला लगाया है? देखो पहले समझो what the question is saying. Question कह रहा है आपके पास एक सर्कल है, क्वेश्चन क्या कह रहा है आपके पास एक सर्कल है, ठीक है, उसके ऊपर आठ पॉइंट्स है। मैं बनाता हूँ एक इक्विडिस्टेंस आठ पॉइंट्स है, एक दो तीन चार पाँच छः, वी हैव एट पॉइंट्स, ठीक है, मेरे पास आठ पॉइंट है, ठीक है, बिल्कुल। देखो होता क्या बेसिकली, जब आपके पास कोई सर्कल है, एक डायमीटर है, अगर मैं एक टॉप पे एंगल बनाऊं, है ना, तो ये नब्बे डिग्री। उसने क्या बोला, उसने क्वेश्चन क्या बोला, राइट एंगल ट्रायंगल। ट्रायंगल तो अलग अलग बन सकते हैं, बट राइट एंगल ट्रायंगल की बात कर रहा है वो। तो अगर मैं बात करूं angle made in semi circle कितना होता है, बस नब्बे डिग्री होता है। Angle made in semi circle is how much, नब्बे डिग्री। मतलब ये बात, इसका मतलब यहाँ पे जहाँ भी ये पॉइंट्स बनेंगे ना, वो सारा क्या बनेगा, वो नब्बे डिग्री बनेगा। तो अगर मैं पहले इसको डायमीटर मानता हूं, क्योंकि हर एक दो पॉइंट जब मिलेंगे वो अपने आप डायमीटर बनाएँगे ऑपोजिट वाले। तो यहाँ की अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट, क्या कर रहे हैं, देखो एक, ठीक है, नब्बे डिग्री, दो नब्बे डिग्री, तीन नब्बे डिग्री। ये बात क्लियर हुई? हाँ जी, ये बात क्लियर हुई। और अगर मैं इन दो पॉइंट्स को नीचे भी लूँ, एक दो और तीन, मतलब एक जो सिंगल लाइन है मेरी वो कितने नब्बे डिग्री के ट्रायंगल प्रोड्यूस कर रही है, तीन प्लस तीन यानी छह ट्रायंगल बन रहे हैं मेरे पास। कौन से, राइट एंगल ट्रायंगल। और ऐसी कितनी लाइंस हैं, एक ये होगी, एक ये होगी, एक ये होगी और एक ये होगी। टोटल कितनी लाइंस हैं, एक लाइन प्रोड्यूसिंग सिक्स ट्रायंगल, तो four line producing how much, six into four is how much, twenty four triangles. Yes, ये बिल्कुल सही answer, answer is option number A. Nomal clear हुआ क्वेश्चन?
हाँ जी वेरी गुड वन पॉइंट से दो परपेंडिकुलर नहीं, दो आप ऐसे बोलोगे, दो पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ऐसे आप बोल सकते हो। क्लियर हाँ जी क्लियर है? होपफुली क्लियर होगा question that was very interesting question बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। चलो, इसका आंसर दो मुझे जरा कितना है। Thirty more than thirty less than thirty और more than thirty days data is inadequate to one draw any conclusion बताओ मुझे जरा आंसर टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन बेसिकली है। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, बताओ। चलिए, जो बच्चे जुड़े हैं लाइक कर दिया आप लोगों ने शेयर कर दिया, कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछिए, ठीक है? और मैं अभी बता रहा हूँ, अभी समय है, आप पूरा कोर्स भी कर सकते हैं, आप एक पर्टिकुलर टॉपिक भी कर सकते हैं, ठीक है? उसके बारे में बताऊँगा nine five one triple seven one six five one. इस नंबर पर स्टूडेंट कॉल करिए, इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, आपके जितने भी डाउट्स हैं यहाँ पर व्हाट्सएप करो I will tell you the solution, ठीक है? चलो बताओ क्या आंसर। देखिए क्या है क्वेश्चन। हाँ जी, आया आंसर ऑनलाइन में किसी का, स्टूडेंट का? देखो सिंपल सी बात, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखो वर्क मेरे पास क्या होता है, वर्क होता है मेरे पास M one D one H one E one, है ना, और डब्ल्यू टू क्या हुआ मेरे पास M two D two H two E two. मैं कैसे एफिशिएंसी कैलकुलेट कैसे करता हूं, मैं बोलूँगा M one D one H one E one upon W one is equal to M two D two H two E two upon W two. यहां से मैं दो मोर देन थर्टी डेज, ठीक है, मोर देन थर्टी डेज क्यों आएगा इसका, सुनो आप जरा ध्यान से, छोड़ दो क्वेश्चन। जब मेरे पास देखो मेरे पास क्या है twenty four man and twelve man, यानी ट्वेंटी फोर मैन है प्लस ट्वेल्व वुमेन है, किसी काम को तीस दिन में करते हैं, how many days. देखो मेरे पास ये वर्क आ गया, बट कंपेयर किससे करूं मैं इसको, मैं कंपेयर किससे करूं, दैट इज द पॉइंट. समझ आई बात? इसको कंपेयर किससे करूं, ये लेफ्ट तो ये राइट तो है ही नहीं। तो जब तक मेरे पास दो, जैसे मेरे पास x प्लस वाई है, मैंने बोला x plus y is equal to thirty है, ठीक है। अब इसमें तो बहुत सारी पॉसिबिलिटी है, x भी जीरो, y भी zero, x minus y minus, infinite number of possibility बन गई इसमें तो। जब तक एक टू वेरिएबल मेरे पास इक्वेशन है, जब तक दूसरी इक्वेशन ना हो ना, अगर मैं कहता हूं two x plus seven y is equal to forty three, अब आप कह पाओगे सर एक्स वाई की वैल्यूज हैं, बट इसका आंसर क्या है, डाटा इज इनएडिक्वेट. क्लियर है? बेसिक्स पे काम करिए थोड़ा सा नुमल, ठीक है, क्योंकि जब तक ये चीजें समझ नहीं आएगी पेपर में दिक्कत होगी, क्योंकि ये पेपर का क्वेश्चन है आपके 2022 का, इसीलिए micro courses are so important, whole courses are so important. Clear? धीरे धीरे सारी बातें आपको पता चलेंगी जब जुड़ोगे मेरे साथ। क्लियर? हाँ जी नुमल, क्लियर हुआ क्वेश्चन? बताइए मेरे को एक बार प्लीज। क्लियर? ओके, तो प्लीज नोट कर लीजिए इसको और ये लिख लेना कंपेयर कंपेयर करके क्वेश्चन मार्क, ताकि कल को जब आप रिवाइज करें तो यू मस्ट नो कि हाँ कहाँ गलती की थी आपने। क्लियर? चलिए let us move down to the next question. Hopefully आपने नोट कर ही लिया होगा। चलिए चलिए, what is the remainder when 91 into 92 into 93 into 95 94 94 96 97 98 99 is divided by 1261? बारह सौ इकसठ से अगर इसको मैं डिवाइड करता हूँ तो क्या बचेगा मेरे पास, बताइए। बताइए क्या आंसर होगा। वन। कैसे कैसे वन आएगा बताओ? हाउ? आंसर तो ठीक है आपने बता दिया वन, बट कैसे? हाँ ठीक है, दो और पांच को मल्टीप्लाई करने में जीरो होगा तो उससे क्या फर्क पड़ रहा है? आई डोंट थिंक सो ये क्वेश्चन के लिए लॉजिक है। देखो क्या है मेरे पास, पहले क्वेश्चन देखते हैं जरा। 91 into of 92 into 93 into 94 into 95 96 into 97 into 98 into 99, और इस पूरे को डिवाइड कर दो किससे? बारह सौ इकसठ से इसको कर दो डिवाइड। क्लियर? देखो अगर, अच्छा एक बात बताओ, अगर मैंने फोर अपॉइंट टू लिखा कितना रिमाइंडर है? अगर मैंने लिखा फोर अपॉइंट टू कितना रिमाइंडर होगा बताइए एक बार मुझे जरा। रिमाइंडर कितना होगा इसका बताओ। फोर अपॉइंट अगर मैंने टू लिखा, if I am writing four upon two, four divided by two, what will be my remainder? और you can say that what will, yes. तो इसका मतलब अगर पूरी तरह से कोई वैल्यू कट रही है, डिनोमिनेटर में अगर वन आ रहा है तो I can say that my remainder is zero. Look at this value one two six one, ये क्या है मेरे पास? देखो अभी तो सबको मैक्सिमम को ये लगता है कि प्राइम नंबर सा कुछ है, ठीक है। अच्छा इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ थर्टीन हंड्रेड माइनस थर्टी नाइन, ये बताओ thirty nine sixty one is hundred and twelve one twelve sixty one plus thirty nine is thirty thirteen hundred. Thirteen अगर यहाँ से कॉमन ले लूँ कितना बचेगा? हंड्रेड माइनस थ्री, यानी थर्टीन इंटू ऑफ ninety seven, यानी ये जो नंबर है मेरे पास one two six one, it is multiple of thirteen into ninety seven. Clear? देखो यहाँ से नाइन्टी सेवन से नाइन्टी सेवन भी घटा और तेरह सात, तो डिनोमिनेटर में बचा वन, तो answer is option number D zero. How can you say that answer is option number C? Clear? Normal, is that clear? Explanation पसंद आई क्वेश्चन की, बताओ मुझे जरा, क्योंकि ये कुछ अलग क्वेश्चंस हैं, these are not easy questions. जो इजी क्वेश्चन थे वो शुरू में निकल चुके हैं, अब कुछ टफ लेवल के क्वेश्चंस हैं। क्लियर? प्लीज नोट, और डेली लगाइए इनको, पता चलेगा आपको नई चीजों का, ठीक है। एक्चुअली सोल्यूशन तो बहुत जगह आप जाओगे बड़े अच्छे अच्छे सोल्यूशन दिए हुए हैं, but short solution, moderated solution पे आपको जाना है। क्लियर? मैं नहीं कहूँगा कि वो आपके सोल्यूशन बेकार हैं जो यूट्यूब पे या आपको कहीं मिल रहे हैं, क्लियर, बट ये मॉडरेटेड सोल्यूशन है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। क्लियर? चलिए let us move down to the next question. चलिए please, when 70% of a number x is added to another number y, the sum becomes 160 y. The sum becomes 165% of value y. When 60% of the number x is added to another number z, uh, then the number becomes 165% of value of z. Which one of the following is correct? बताओ कौन सा इनमें से करेक्ट होगा, प्लीज बताइए। बताइए। देखो बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, कुछ ज्यादा नहीं इसमें, अपने छांट खांट करनी है। देखो क्या करना है, एक्स और वाई है, यानी वो क्या कह रहा है, when 70% of number x, मतलब 70% of x is added to another number y, तो मेरे पास क्या हो जाता है, the sum becomes 165% of y, यानी 165% ऑफ ये हो जाता है बेसिकली मेरे पास। क्लियर? अच्छा, यानी 70 बटे सौ of x plus of y बराबर कितना, एक सौ पैंसठ बटे सौ ऑफ वाई क्लियर? यहाँ से एक इक्वेशन निकलेगी और उसको जो इक्वेशन आएगी उसको हम पुट करेंगे नेक्स्ट सिचुएशन में, यानी seven x plus ten y upon ten is equal to कितना हो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, twenty by sorry thirty three by twenty, thirty three by twenty by, तो काटिए जरा इसको, तो ये कितना हो गया मेरे पास, two times of seven y plus ten y seven x is equal to कितना, थर्टी थ्री वाई, तो ये कितना होगा, fourteen x plus twenty y is equal to thirty three y. Done. तो स्टूडेंट ये कितना आ गया, fourteen x is equal to thirty three y minus twenty y, यानी fourteen x is equal to thirteen y. तो you can say that x upon y is how much, thirteen upon fourteen. Clear? तो एक्स और वाई का रेशो आया मेरे पास कितना आ गया, थर्टीन अपॉन फोर्टीन। डन। अच्छा, होपफुली आपने नोट कर ही लिया होगा। ये नोट कर लिया प्लीज बताइए एक बार, नहीं नोट किया तो फटाफट इसको कर लीजिए, फिर नेक्स्ट उस पर चलेंगे क्वेश्चन पे। चलिए, नहीं किया तो प्लीज कर लीजिएगा इसको, इजी है। चलो अभी रेशो आया ही। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, when 60% of number x, यानी उसके बाद क्या है, 60% of number x is added to another number z, z में ऐड कर दिया तो कितना हो गया, becomes 165% of z। ये हो गया क्लियर। इसका मतलब 60 by 100 of x plus z is equal to कितना, 165 by 100 of z। Clear? तो ये कितना आ गया, 6 by ten x plus z is equal to कितना आ गया, 33 बाई ट्वेंटी जेड। तो ये कितना आ गया, six x plus ten z is equal to zero से जीरो कटा, thirty three by two Z. ठीक है, thirty three by two Z आ गया। या इसको अगर कटिंग कर दूं मैं ज़्यादा बेटर रहेगा। एक्स में कुछ ऊपर नीचे आ रहा है, एक बार चेक करो।
इसमें कहाँ ऊपर नीचे आ रहा है मेरे पास, एक मिनट रुकना जरा, यहाँ करके देखो इसको एक बार मैं। ये मेरे पास इतना ही बनना है, six by ten Z plus x is equal to thirty three by twenty. अगर इसको मैं थ्री बाई फाइव कर दूँ क्योंकि उससे ठीक नहीं आ रहा मेरा, three x plus five z upon five is equal to thirty three by twenty z. चलिए इतना ही आ रहा है, बताओ मुझे एक बार प्लीज। तो ये कितना आ गया, पाँच चौके बीस। क्या एक्स मेरा इतना ही आ रहा है? तो ये कितना आ गया मेरा देखो, twelve x plus twenty z is equal to thirty three z. तो twelve x is equal to कितना आ गया मेरा, थर्टीन जेड। प्लीज इसको चेक करो, कैलकुलेशन चेक करो इसकी एक बार जल्दी से, फिर आगे चलते कैलकुलेशन चेक करो, चेक कीजिए। हाँ जी प्लीज बताइए क्या आंसर आ रहा है आपका। यहाँ पे कुछ मुझे गड़बड़ लग रही है, एक बार चेक करना जरा कितना आ रहा है ये। चलो नहीं ठीक आ रहा है। तो एक्स बाई जेड कितना आ गया यहाँ से मेरा, x by z is equal to तेरह बटे बारह, ठीक आ रहा है। मुझे लगा शायद जेड की मेरी वैल्यू ठीक नहीं रही, वही मैं क्रॉस चेक कर रहा था। तो स्टूडेंट देखिए मेरे पास क्या आ गया, अगर पर्टिकुलर देखो एक्स मेरे पास कितना आ रहा है तेरह, वाई कितना आ रहा है फोर्टीन, जेड कितना आ रहा है बारह। तो आप क्या कह सकते हो, सबसे बड़ा वाई है, फिर एक्स है, फिर जेड है। तो y is greater than x greater than z, तो y greater than x greater than z, option number A. ठीक है चलिए, हाँ जी क्लियर हो गया, बताओ मेरे को एक बार। नहीं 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 करने की जरूरत नहीं है, इससे सही हो जाएगा बिल्कुल, बिल्कुल सिंपल आंसर निकलेगा, वो ज्यादा करने की जरूरत नहीं है एक्सपेरिमेंट। ज्यादा एक्सपेरिमेंट करोगे तो दिक्कत होगी फिर बाद में, अगर ज्यादा एक्सपेरिमेंट किया जाएगा तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये टाइम एंड वर्क का नए ट्रेंड का क्वेश्चन करिए, करिए प्लीज।
चलिए प्लीज करिए क्वेश्चन टाइम एंड वर्क नए ट्रेंड का क्वेश्चन है ये कि N by fifteen percent each working for 9 hours a day can complete 36% of work in 8 days. N plus 9 person can complete the remaining work in 20 days. If each of them work for 7 hour per day, determine the value of n. बताओ n की वैल्यू क्या होगी? Determine the value of n, कि n की वैल्यू क्या होगी मेरे पास, बताइए। देखिए n plus fifteen percent each working for nine days. देखो सीधी सी बात है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, होता क्या है, 55 आ रहा है। चलो देख लेते हैं जरा। देखो मेरे पास क्या होता है, M one D one H one E one और डिवाइडेड बाय डब्ल्यू वन होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। और क्या होता है, M two D two H two E two upon, basically मेरे पास ये इक्वेशंस होती हैं। क्लियर है? देखो यहाँ पे क्या दिया, N plus fifteen percent each working nine hour day and can complete thirty six percent of work in eight days, ऐसा ही कुछ आ रहा है। उसके बाद क्या है, N plus nine percent can complete the remaining work in twenty days, twenty, each of them working for seven days. और अगर बेसिकली यहाँ पे छत्तीस काम हो तो ये कितना करेंगे, सिक्सटी फोर परसेंट, परसेंट है, परसेंट मैंने पहले हटा दिया। क्लियर? ठीक है जी। देखो नौ चौके छत्तीस, चार दूनी आठ, ठीक है। अच्छा और क्या कर सकते हैं हम, चार पंजे बीस, सोलह चौके चौंसठ, तो कितना बचा बेसिकली मेरे पास, sixteen times of N plus fifteen into two is equal to सात पंजे पैंतीस, thirty five times of N plus nine, यानी कितना होगा, thirty two times of N plus fifteen is equal to thirty five times of N plus nine. Clear होगी बात? चलिए तो ये कितना होगा, थर्टी टू एन प्लस बत्तीस, तीन सौ बीस, एक सौ साठ, चार सौ अस्सी is equal to thirty five N plus of तीन सौ पंद्रह। क्लियर? ये होपफुली आपने नोट कर लिया होगा, सिर्फ फॉर्मूला मिटाने लगा हूँ, ठीक है। चलिए कितना हो गया मेरे पास, thirty five N minus thirty two n is equal to four eighty minus three one five, ये कितना हो जाए वन सिक्सटी फाइव, तो थ्री एन की वैल्यू कितनी एक सौ पैंसठ, एन की वैल्यू कितनी है पचपन, ऑप्शन नंबर ए। नॉर्मल ऐसे किया था, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, चलो सही है अगर किया था तो। चलिए जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। चलो फटाफट नोट करो इसको। चलिए let us move on to the next question. चलिए तो चलिए next question is P and Q can do a job in 24 days, ठीक है, Q and R can do it in 30 days while P and R can do it in 40 days. X is 4 times as efficient as P, Y is half as, half as efficient as Q and Z is 2.5 times as efficient as R. Determine the number of days required to complete the same job if X, Y and Z work together. चलिए देखिए जरा इस क्वेश्चन कैसे करेंगे। देखो P और Q 24 दिन में करते हैं, P प्लस Q कितने दिन में करते हैं, 24 डेज में। Q प्लस R कितने डेज में करते हैं, 30 डेज में, while P plus R 40 days में। देखो सबसे पहले मुझे क्या करना होता है, सबसे पहले मुझे लेना होता है इसका एलसीएम। तो एलसीएम कितना इसका 120 आ गया, तो efficiency of P plus efficiency of Q कितना आ गया 5, efficiency of Q plus efficiency of R कितना आ गया 4, efficiency of P plus efficiency of R कितना आ गया 3, ये आ गया, ठीक है। अब ध्यान से देखो, मुझे सबसे पहले efficiency of P Q R individually निकालना, उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ। यानी एफिशिएंसी ऑफ, देखो दो बार पी, दो बार क्यू, दो बार आर, यानी two times of efficiency of P Q R कितना है मेरे पास 5, 4 9 3 12, छः, यानी efficiency of P plus efficiency of Q plus efficiency of R छः। इसका मतलब मेरे पास देखो efficiency of P plus Q कितना पाँच, तो एफिशिएंसी ऑफ आर कितनी आ गई यहाँ से वन आ गई। Efficiency of Q plus R, Q plus R कितनी है, Q plus R four है, तो एफिशिएंसी ऑफ पी कितनी आ गई आपके पास दो। Efficiency of P plus R, P plus R, तो एफिशिएंसी ऑफ क्यू कितनी आ गई मेरे पास तीन, तीन दो पांच एक छह इक्वल। अब देखो क्वेश्चन में क्या दिया वो, क्वेश्चन में क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली क्या है मेरे पास, देखो x is four times as efficient as P, यानी x is four time as efficient as P। P अगर एक है तो x चार है, P यहाँ पे कितना दिया हुआ देखो P यहाँ पे दो दिया हुआ है, तो इसको भी दो करो, तो एफिशिएंसी ऑफ x में लिखता जाता हूँ कितनी होगी आठ आ गई मेरे पास, ठीक है। अच्छा Z is two point five times efficient as R, efficiency of यानी Z और R, अगर ये फाइव है तो टू है, या इसको टू पॉइंट फाइव ही ले लो, अगर ये वन है तो टू पॉइंट फाइव हो गया। अच्छा आर कितना है, आर एक है, तो एफिशिएंसी ऑफ Z कितनी आ गई मेरे पास टू पॉइंट फाइव आ गई, क्लियर। अच्छा और क्या दिया, Y is half efficient as Z Q, Y Q, Y is half as efficient as Q, Q अगर टू है तो ये वन है, और Y कितना है मेरे पास, Q कितना है, Q है थ्री, यानी दो की वैल्यू कितने तीन, कितने गुना तीन बटे वन पॉइंट फाइव टाइम्स, तो ये भी कितना हो गया वन पॉइंट फाइव टाइम्स, तो एफिशिएंसी ऑफ वाई कितना हो गया one point five, clear. X Y and Z, clear. अब मेरी बात ध्यान से सुनिए क्या है क्वेश्चन में, वो कह रहा है भाई एक्स वाई जेड मिलके कितने दिन में करेंगे। होपफुली ये सारा का सारा आपने नोट कर लिया होगा, क्योंकि इंडिविजुअल एफिशिएंसी निकालनी बहुत इंपॉर्टेंट थी इसमें। चलिए देखो अगर मैं बात करूं 120 काम करना है, किसने करना है, efficiency of X plus Y plus Z into time of X plus Y plus Z, clear. So 120 is equal to efficiency of X plus Y plus Z कितना 8 plus 2.5 plus 1.5 into of time, तो कितना आठ दो दस ग्यारह बारह, तो कितना आंसर आ गया ten, option number D was the right answer, clear. तो होपफुली लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया होगा, नहीं किया तो प्लीज करिए। और आपके पास एक नंबर है nine five one triple seven one six five one, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, क्लियर। जल्दी से नोट कीजिए इसको।
चलिए चलिए जी नेक्स्ट इज अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नंबर सिस्टम का। For how many integers value of n will the value of the expression 4n plus 7 be an integer greater than 1 and less than 200? मतलब एक से बढ़ाना चाहिए। मतलब मेरे पास n की कितनी वैल्यूज ऐसी आ सकती हैं स्टूडेंट, ये बताना है कि जिन वैल्यूज के लिए n को मैं एक से, मतलब n की वैल्यू एक से बड़ी आनी चाहिए और 200 से छोटी। मतलब अगर मैं कोई नंबर लूं 4n plus 7, क्लियर, मतलब n की मैक्सिमम वैल्यू 200 हो सकती है। समझ आ गई बात? <coughs> सॉरी, मैक्सिमम मतलब ये है greater than 1 and less than 200, इसके बीच के कितने वैल्यूज आ सकते हैं, n की कितनी वैल्यूज मैं पुट कर सकता हूँ। देखो सबसे वाली बात, n की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, जाइए जरा, 48 हो सकती है। जब n को आपने 48 पुट किया, कितना है, 4 into forty eight plus seven, four into forty eight कितना हुआ, 192 plus seven is how much, सोलह, वन नाइनटी नाइन, मतलब n की 48 वैल्यूज तो होगी, ठीक है। अब आप कहोगे सर 48 आंसर लगा दें, 48 तो ऑप्शन में दिख रहा है आपको, ये लगा दो बट गलत हो जाएगा। क्यों? जब n आपने 0 पुट किया तब भी तो आ सकता है, 0 प्लस सेवन तीन आ गया, ग्रेटर देन है, यस, क्लियर। अच्छा अगर आपने, ओ सॉरी, 0 प्लस सेवन सेवन नॉट थ्री। अच्छा नेक्स्ट कितना, जब n is equal to minus one put किया मैंने तो 4 into minus one plus seven कितना हो गया, minus four plus seven is equal to कितना, ये भी प्लस थ्री आ रहा है, तो आंसर इज एक, एक माइनस वन जीरो और forty eight, answer is option number C. तो इस तरह के क्वेश्चन करेंगे तो आप लोग आगे बढ़ेंगे, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, समझ आ गई बात। तो आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पॉजिटिव इंटेंट लेके चलना पड़ेगा क्वेश्चंस के लिए, समझ आ गई बात। चलिए नेक्स्ट इज स्टूडेंट, मैं अभी बता रहा हूँ कोई डाउट है ना इस नंबर पे भेज दो, मैं हमेशा बताता आ रहा हूँ। Have doubt in CSAT nine five one triple seven one six seven, इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं आप, इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं आप, ताकि आप लोग जो डाउट्स हैं उनको क्लियर कर सकें नंबर वन प्लेटफॉर्म यानी abhimanu IAS के साथ। क्लियर? और वीडियो सोल्यूशन मिलेगा, मैं कोशिश करूंगा कि कोई अच्छा क्वेश्चन है तो उसका वीडियो सोल्यूशन दूं आपको। क्लियर? अब देखिए सी सेट बैच है मेरे पास, क्लियर, जिसके टाइम में 3 से लेकर 4:30 है, यानी टोटल 5 बजे तक चलेगा बैच। 30 मिनट का मेरे पास डाउट क्लास है, ठीक है। 4 डेज अ वीक, हफ्ते में 4 दिन क्लासेस मिलेंगे आपको। टोटल लेक्चर 180 से ज़्यादा, 90 इसमें लाइव लेक्चर है। ये एक्चुअली आपका लाइव बैच है जिसे आप ऑनलाइन offline जैसे चाहे अवेल कर सकते हैं। पचास इसमें क्वांट के लेक्चर है, पच्चीस लॉजिकल और पंद्रह इसमें इंग्लिश के लेक्चर है। प्रीवियस ईयर के कितने हैं? पंद्रह लेक्चर्स। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं? फिफ्टी प्लस। लाइव मेंटरशिप के कितने हैं? Thirty plus. नंबर आपको बता चुका हूँ। देखिए जो पोर्टल में लेक्चर लगा मिलेगा ना आपके पास, उसमें आपके चार चीजें मिलेंगी। सबसे पहले लेक्चर की PDF मिलेगी, ठीक है। नंबर दो पे क्या मिलेगा? लेक्चर की PDF मिलेगी। नंबर दो पे क्या मिलेगा? रिसोर्सेज। रिसोर्सेज मेरे चैप्टर का वो पार्ट होगा स्टूडेंट जिसमें थ्योरी होगी, बेसिकली चैप्टर के बारे में समझाया होगा, फॉर्मूले फॉर्मूले सब इसी में आएंगे। नंबर तीन पे क्या आएगा? Practice sheet. प्रैक्टिस शीट क्या होगी मेरी? प्रैक्टिस शीट होगी मेरा वो डाटा जो क्वेश्चन घर से प्रैक्टिस के लिए दूंगा मैं। नंबर चार पे टेस्ट। अभी टेस्ट कब मिलेगा? ये हर लेक्चर के साथ मिलेगा? जी नहीं। जैसे ही आपका टॉपिक खत्म होगा उसके नीचे एक बढ़िया से पंद्रह बीस क्वेश्चन का टेस्ट लगा दूंगा उस टॉपिक का, और अगर इनमें कोई डाउट आता है तो यहाँ पे तीस मिनट में हम डिस्कस कर सकते हैं, या कोई पहले के चैप्टर का डाउट हो या कुछ और डाउट हो प्रीवियस ईयर, कुछ भी हम यहाँ पूछ पाएंगे। क्लियर? और हर संडे को एक पीएम पे होगा हमारा क्लास टेस्ट, इसे वीकली क्लास टेस्ट बोलेंगे, एक बजे, और इसका वीडियो सोल्यूशन मिलेगा आपको। क्लियर? इसका क्या मिलेगा स्टूडेंट मुझे? वीडियो सोल्यूशन मिलेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट इज हमारे पास एक Whatsapp Group है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज इसे ज्वाइन कीजिए, सारी PDF सब कुछ वहीं पे आ रहा है। चलिए next is micro courses. Micro course क्या है मेरे पास? micro course मेरे पास वो तरीका है जिसके थ्रू मैं पूरा टॉपिक नहीं, एक पर्टिकुलर टॉपिक कवर कर सकता हूं। जैसे आपको पता है number system, permutation, combination, simplification में बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ से, है ना। नंबर सिस्टम से तो पंद्रह से प्लस क्वेश्चन आ रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन से आ रहे हैं क्वेश्चन। चलिए CSAT क्लियर, जैसे छोटे कोर्सेज बड़े रिजल्ट, ये आएंगे हम abhipedia micro courses में। क्लियर? चलिए जैसे देखो ये था नंबर सिस्टम 357 रुपीज का, देखो कितने कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको कुछ करने की जरूरत है, सब डिटेल यहाँ पे मौजूद है। तेईस में अठारह क्वेश्चन, बाईस में दस, इक्कीस में नौ, ठीक है, बीस में पंद्रह, उन्नीस में सात, ये सारे क्वेश्चन हैं आपके पास। क्लियर? नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या है, क्या क्या मिलेगा। मैं आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ, सैंपल दिखा रहा हूँ कि ऐसे ऐसे मिलेगा आपको, बाकी आप सब देखिएगा, ठीक है। जैसे ग्यारह लेक्चर्स मिल रहे हैं आपको, दस वेब नोट्स हैं, four fifty multiple choice question इसमें मिल रहे हैं मुझे। क्लियर? ठीक है जी। और यहाँ पे देखो सारा का सारा लेक्चर्स लेने हो खाली दो सौ सोलह रुपए में ले सकते हैं। वेब नोट्स थ्योरी लेने हो चैप्टर की बाईस रुपए में, साढ़े चार सौ क्वेश्चन ले सकते हैं प्रीवियस ईयर प्लस आपके एमसीक्यूज एक सौ उन्नीस रुपए में। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये हर एक चैप्टर के साथ है, ऐसा नहीं है किसी के साथ है, ये हर एक चैप्टर के साथ है और लिखा भी हुआ है कौन चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है, कितने क्वेश्चन है, सब देख सकते हैं आप। इसी तरीके से इंग्लिश और आपके लॉजिकल का है, ठीक है। पूरा इंग्लिश तीन सौ बीस रुपए का सिर्फ, लेक्चर्स हैं, हजार प्लस क्वेश्चन हैं। क्लियर? अगर इसके बाद कोई डाउट आए या कोई भी डाउट हो CSAT से रिलेटेड या आईएएस यूपीएससी से रिलेटेड या किसी आ, से रिलेटेड, तो आप यहाँ पे दस डेज का मोबाइल नंबर डाल के अपना काउंसलिंग सेशन स्टूडेंट्स बुक कर सकते हैं। क्लियर? कॉल मी व्हाट्सएप, ठीक है। ये सारे के सारे हमारे पास सब्सक्रिप्शन हैं जो आप ले सकते हैं। क्लियर? रीजनिंग का अलग से, इंग्लिश का अलग से, ठीक है।
और सब कुछ ले सकते हैं आप। चलिए तो सब ले सकते हैं आप। और ये है सर के फ्री मेंटरशिप के लेक्चर्स, ये भी देख सकते हैं आप। और ये है आपके फ्री होम कोर्स, ये तो आप प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, इसमें सारे के सारे लेक्चर्स मिलेंगे आपको। और ये वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बाईस तेईस में फिर सिलेक्शन लेके ना नंबर वन का टैग बरकरार रखने में मदद की हमारी, जैसे स्पर्श 51, अर्नब 56, जतिन 91, दिव्या 105, सृष्टि एक सौ अठतीस। और देखो उन्होंने लिखा भी हुआ खुद, thank you for all the, thank you so much to all the team for the effort that you all have put in my journey. Arnab बोल रहे हैं interview preparation at Abhimanyu under Bansal sir gave me real insight which help me to perform effectively. इसका मतलब क्या है कि फेज वन, फेज टू और इंटरव्यू सब प्रिपरेशन यहीं पे। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल एज वेल एज वीडियो को। और नंबर है nine five one triple seven one six seven, call कीजिए अभी के अभी एंड इनरोल now. Thank you. अगर वो फीस से रिलेटेड प्रॉब्लम है ना, वो भी मैं सॉर्ट आउट करूंगा, बट पहले जुड़िए तो मेरे सब मुझे प्रॉब्लम बताइए, जेन्युइन लगेगी तो we can talk. Thank you, bye bye, take care.